अब बात करेंगे एटा की जहाँ पर मितक संदीब गुपता की शांती पार्ट में पहुँचे साक्षी माराज 27 देसंबर को अलीगण में संदीब की गोली मारकर हत्या हुई थी अलीगंच निवासपर परजनों ने शांती पार्ट कराया विदायक वीरेंद्र लोधी के साथ सेक्नों लोग मौझूद रहे COVID-19 की गाइडलाइन का यहां पर पालन किया गया और साक्षी माराज भी पहुँचे यह बड़ी जानकारे इस वक्त आपको बता दें तस्वीर आप देखिए मृतक संदीब गुपता की शांती पार्ट में पहुँचे हैं साक्षी माराज शांती पार्ट में साक्षी माराज पहुँचे दरसल आपको बतादें की अलिगड में संदीब की गोली मार कर हत्या हुई थी और विदाएक वीरेंद्र लोधी के साथ सेक्टन लोग भी इस शांती पार्ट में मौझूद रहे साक्षी माराज पहुचे अलिगंच निवास पर परजनरों ने ये शांती पार्ट कराया है अलिगड में संदीब की गोली मार कर हत्या हुई थी और अब परजन क्यूर से शांती पार्ट कराये गया जिसमें साक्षी माराज पहुचे शंदीब गुपता जी और शंदीब के परिवार से मेरा भौत ही निगड़का धनिश्रमंद था मुझे याद है कि मैं कभी कुछ आदेश करता था संदीब नहीं टालते थे और उनकी बात को मैं भी नहीं टालता था एदेपर आप सब लोग जानते हैं कि मैं बहुत मजबूत हिर्दय का विक्ति हूँ है माले से भी टकराने की तागत रखता हूँ लेकिन शंदीब की जिस तरह से मृत्य हुई मुझे बेहत पीड़ा हुई और आज इनकी हां शांतिपाठ का कारिकरम था और आज ही मोदी जी की रैली थी लखनुग में मैंने उनके भाई को फोन करके कहा कि अगर रैली केंसिल हुई तो मैं जरूर आओंगा श्रयोंक से रैली केंसिल हुई मैं दिली से केवल और केवल स्वागी शंदीप गुटा को अपने स्रद्धा के शुमत अर्पित करने उनके परिवार को श्रांतोना प्रदान करने के लिए भगवान चरणों में इस्थान दे